खबर ET Now Swadesh की तरफ से सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को पाँच परसेंट कॉम्प्रेस्ड बायोगैस की ब्लेंडिंग जरूरी होगी। इस खबर पर ज्यादा डिटेल, डिटेल के साथ हमारे सहयोगी प्रकाश हमारे साथ जुड़ गए हैं। आप प्रकाश, निश्चित तौर पर एक बड़ी खबर बताइए, क्या डिटेल्स हैं आपके पास?
देखिए, नेचुरल गैस में कॉम्प्रेस्ड बायोगैस की ब्लेंडिंग जो है, सरकार की जो ब्लेंडिंग प्रोग्राम है उसमें एक अगली कड़ी जो है वो साबित होने जा रही है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि आ, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में सीबीजी के इस्तेमाल को आवश्यक बनाया, बना दिया जाएगा, यानी कि city gas distribution companies को नेचुरल गैस में सीबीजी के इस्तेमाल को ज़रूरी करना होगा और इसकी तैयारी जो है वो शुरू कर दी गई है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि पेट्रोलियम मंत्रालय ने इसके लिए रणनीति पर काम करना शुरू कर दिया है और इसके लिए एक कैबिनेट नोट भी तैयार किया जा रहा है, जिसके ज़रिए सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के लिए आवश्यक बना दिया जाएगा कि वो अपने नेटवर्क में सीबीजी का इस्तेमाल करें। जो रणनीति तैयार की गई है उसके हिसाब से 2025 से सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में सीबी सीबीजी की जो ब्लेंडिंग है उसकी शुरुआत कर दी जाएगी और 2027 तक, जैसा कि पेट्रोलियम मंत्रालय की योजना है, ब्लेंडिंग को बढ़ाकर 5 परसेंट किया जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि सरकार ने बजट में CBG Blending की घोषणा की है, लिहाजा उसके बाद पेट्रोलियम मंत्रालय ने इस प्रस्ताव पर काम करना शुरू कर दिया है। इसके अलावा पाइपलाइन कनेक्टिविटी की जहां तक बात है, यानी कि CBG Plant से सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को कैसे जोड़ा जाएगा, उसके लिए सरकार फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी, यानी कि जो ओवरऑल पाइपलाइन पे कॉस्ट आएगा सरकार उसका पाँच पचास परसेंट उसका जो टोटल आर्थिक बोझ है वो खुद वहन करेगी और बाकी का जो पचास परसेंट खर्च है वो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को वहन करना होगा। इसके लिए भी एक सेपरेट कैबिनेट नोट जो है पेट्रोलियम मंत्रालय तैयार कर रही है। जहां तक सीबीजी प्लांट का सवाल है तो हमें सूत्र इस बात की जानकारी दे रहे हैं कि इस साल के आखिर तक करीब 100 सीबीजी प्लांट जो है वो फंक्शनल हो जाएंगे और 150 नए सीबीजी प्लांट्स के लिए इन प्रिंसिपल अप्रूवल जो है वो दे दिया जाएगा। सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों की ये जिम्मेदारी होगी कि वो जो सीबीजी प्लांट्स हैं उनके लिए अश्योर्ड मार्केट उपलब्ध कराएं।
ठीक है प्रकाश, बहुत शुक्रिया आपका इस।